हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला आर्टिकल है, अभी हमारे प्रधानमंत्री जी लक्षद्वीप गए थे और वहाँ के टूरिज्म बढ़ाने के लिए रिक्वेस्ट भी की थी। तो लक्षद्वीप से संबंधित है। लक्षद्वीप की कैपिटल के बारे में आप सब जानते होंगे, कावरती यहाँ की कैपिटल है, कावरती। ये देखो केरल से थोड़ी डिस्टेंस पर लक्षद्वीप है और इसके मैप, मैप हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। देखो टोटल 36 यहाँ पे द्वीप है और ज़्यादातर द्वीप है वो खाली पड़े, वहाँ पे पॉपुलेशन नहीं रहती है, कुछ ही द्वीप है वहाँ पर लोग रहते हैं। तो ये देखो यहाँ पर अगाती आइलैंड है, या अमीनी है, ये कावरती आइलैंड जो लक्षद्वीप की कैपिटल भी है, इधर ये मिनिकॉय है, इधर ये मालदीव है। तो इसमें से आपको याद क्या रखना, पहले तो कौन सा द्वीप कहाँ पर है, और या फिर ऐसा आ जाए अगाती कौन से आइलैंड का पार्ट है, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार, ऐसे आ जाए तो अगाती लक्षद्वीप का पार्ट है, अमीनी आइलैंड है, कावरती है। और ये आप एक चीज़ ये याद रखना, nine degree channel, nine degree channel है ना, ये कावरती और मिनिकॉय के बीच में है। चीज़ याद रखना कि जो 9 डिग्री चैनल है वो कावरती आइलैंड और मिनी मिनिकॉय को सेपरेट करने का काम करती है, 9 डिग्री चैनल यहाँ पर, ये चीज़ याद रखना। और एक है 8 डिग्री चैनल, ये 8 डिग्री चैनल है, ये मिनिकॉय और मालदीव को अलग करती है। मिनिकॉय और मालदीव के बीच में है कौन सी 8 डिग्री चैनल, 8 डिग्री चैनल कौन किस किस को सेपरेट करती है, मिनिकॉय और मालदीव को, और 9 डिग्री चैनल मिनिकॉय और कावरती को सेपरेट करती है। ये आप चीज़ याद रखना, मैप की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट आर्टिकल है वो है गल्फ ऑफ एडन के बारे में। तो गल्फ ऑफ एडन है ना, इसकी मैप न्यूज़ में क्यों है इतना खास कुछ है इंपॉर्टेंट है नहीं, आप तो ये, ये चीज़ याद रखो कि मैप को याद रखो, मैप हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ये जो गल्फ ऑफ एडन है, ये एडन पोर्ट के नाम पर गल्फ ऑफ एडन पड़ा है। ये ऊपर देखो यमन है, ये गल्फ ऑफ एडन है, इधर सोमालिया, इधर जिबूती ऊपर है, इधर ये रेड सी है, ये ऊपर अरबियन पेनिनसुला है और नीचे है अफ्रीका, हॉर्न ऑफ अफ्रीका जो कंट्री है उनकी और अरबियन पेनिनसुला के बीच में ये गल्फ ऑफ एडन स्थित है। और ये किस किस को जोड़ने का काम करती है, इधर अरबियन सी है और इधर रेड सी है, इन दोनों को जोड़ने का ये काम करती है। ठीक है, ये चीज़ आपको समझ में आ जाए, याद रखना ये चीज़ें। इधर कोई कोई आइलैंड पे पड़ता है, जैसे सुकोत्रा आइलैंड है, वो गल्फ ऑफ एडन की ईस्टर्न में पड़ता है। ठीक है, सुकोत्रा आइलैंड। कंट्री कौन कौन सी, सोमालिया, अब हम देखेंगे आगे इनके बारे में देख लेंगे। तो गल्फ ऑफ एडन में क्या याद रखना, गल्फ ऑफ एडन यमन ऊपर पड़ता है, इधर जिबूती, इधर सोमालिया, रेड सी को कनेक्ट करने का कार्य करती है। इधर अरबियन ओशियन है, यहाँ पर एक ग्वादरफुई चैनल है जो गल्फ ऑफ एडन और सुकोत्रा आइलैंड के बीच में है, ग्वादर चैनल, गैदरफुई चैनल, ये चीज़ आप याद रखना। ठीक है, ये सुकोत्रा आइलैंड आपने देख लिया, एडन पोर्ट देख लिया, यहाँ ऊपर बाबल मांदव स्ट्रेट है, ये है ना गल्फ ऑफ एडन, यहाँ से होते हुए बाबल मांदव स्ट्रेट पड़ती है, जिससे क्रॉस करके अपन रेड सी में एंट्री ले सकते हैं। तो गल्फ ऑफ एडन, ठीक है, और रेड सी से होते हुए आगे स्वेज कैनाल से होते हुए मेडिटेरियन सी में भी जा सकते हो। तो ये पूरा मैप याद रखना, गल्फ ऑफ एडन, यहाँ से अरबियन ओशियन, अरबियन पहले इंडियन ओशियन, फिर अरबियन ओशियन, यहाँ पे सुकोत्रा आइलैंड आता है, ये क्रॉस करके गल्फ ऑफ एडन में जाओगे, गल्फ ऑफ एडन में यहाँ पर ऊपर आ जाएगा बाबल मांदव स्ट्रेट, इसे क्रॉस करते हुए रेड सी, रेड सी को क्रॉस करते हुए स्वेज कैनाल, स्वेज कैनाल को क्रॉस करते हुए मेडिटेरियन सी में जा सकते हैं। तो ये पूरा वे है। यहाँ से ये बहुत ही बड़ा ट्रांसपोर्ट, मतलब जो वाटर वे, हम हमारा जो ट्रांसपोर्ट होता है ना इंडिया के वर्ल्ड का मोस्ट ऑफ ट्रांसपोर्ट यहीं से होता है। तो ये चीज़ हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट भी हो जाती है कि वर्ल्ड का मोस्ट ऑफ ट्रांसपोर्ट है वो इसी लाइन से होता है, वहीं तो घूम के आना पड़ता है अफ्रीका से होते है, तो वहाँ टाइम ज़्यादा लग सकता है, इसलिए ये बहुत बड़ा ट्रांसपोर्ट एरिया है। ठीक है, ये चीज़ आपको समझ में आ गई। यहाँ पर बहुत बड़ी पोर्ट या हार्बर भी है, तो उसके बारे में देख लीजिए कौन कौन से हार्बर है। एडन हार्बर है या एडन पोर्ट है, ठीक है। उसके अलावा मुकला पोर्ट है, अनवाहर पोर्ट है, बाहफ पोर्ट है, बारबरा पोर्ट है, बसाया पोर्ट है, जिबूती सिटी ये पोर्ट है। ये तो ये यहाँ के इंपॉर्टेंट हार्बर या इंपॉर्टेंट पोर्ट है। ये चीज़ आप भी आप याद रखना। अब एक बार हॉर्न ऑफ अफ्रीका के बारे में भी काफ़ी कन्फ्यूजन रहता है, ये चीज़ ये देख लो। तो देखो हॉर्न ऑफ अफ्रीका में ना ऐसे ओनली आप ओनली हॉर्न ऑफ अफ्रीका की बात करो तो इसमें चार कंट्री है। कौन कौन से है? सीड, एस डब्ल्यू ई डी, इसे याद रखने का फॉर्मूला है। एस का है सोमालिया, ई का इथियोपिया, सेकंड ई का इरिट्रिया, फिर डी का है जिबूती। तो ये स्मॉल जो हॉर्न ऑफ अफ्रीका है ना, उसके बाद डायरेक्ट आपको हॉर्न ऑफ अफ्रीका पूछे तो सोमालिया, इरिट्रिया, इथियोपिया, जिबूती। फिर इसमें कभी-कभी केन्या, युगांडा और सूडान भी ऐड किया जाता है जब थोड़ा वृहत लेवल पर, बड़े लेवल पर बात होती है हॉर्न ऑफ अफ्रीका की, तो केन्या, युगांडा और सूडान की भी बात है। सोमालिया, इथियोपिया, जिबूती और इरिट्रिया, ये चार देश हो गए। उसके अलावा केन्या, युगांडा और सूडान को भी ऐड किया। बट एक वर्ड आता है ग्रेटर हॉर्न ऑफ अफ्रीका। जब ग्रेटर हॉर्न ऑफ अफ्रीका होती है ना, तो उसमें पहले सोमालिया, इथियोपिया, इरिट्रिया, जिबूती, चार देश ये हो गए, प्लस दो, तीन और, पहले तो चार सोमालिया, इथियोपिया, इरिट्रिया और जिबूती, फिर तीन कौन कौन से, केन्या, युगांडा और सूडान, तीन ये ऐड कर दिए, टोटल सात हो गए। अब बुरुंडी, रवांडा, तंजानिया, तीन और ऐड कर दो, तो ग्रेटर हॉर्न ऑफ अफ्रीका में दस कंट्री आते हैं। कौन कौन से आते हैं? पहले सोमालिया, इथियोपिया, इरिट्रिया, जिबूती, तीन, चार हो गए, चार प्लस तीन, केन्या, युगांडा, सूडान, ये तीन, दस, सात हो गई, फिर तीन और ऐड करो, Burundi, Rwanda, Tanzania. Greater Horn of Africa में कौन कौन से देश आते हैं? Somalia, Ethiopia, Eritrea, Djibouti, Kenya, Uganda, Sudan, फिर बुरुंडी, रवांडा, तंजानिया, ये दस कंट्री आती है ग्रेटर हॉर्न ऑफ अफ्रीका में। हॉर्न ऑफ अफ्रीका में सोमालिया, इरिट्रिया, इथियोपिया, जिबूती, और फिर वृहत हॉर्न ऑफ अफ्रीका में तो केन्या, युगांडा, सूडान। फिर इससे भी बहुत बड़ा greater horn of Africa region में, यहाँ रीजन की बात हो रही, तो यहाँ पे बुरुंडी, रवांडा, तंजानिया को भी ऐड कर लो। ठीक है, तो ये पूरा आर्टिकल मैप से संबंधित था। चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है efficacy of nano urea. News में क्यों है? अभी पंजाब की एक यूनिवर्सिटी है, उन्होंने रिसर्च किया है कि ये जो नैनो यूरिया है ना, इसमें हिल्ड है ना, जो भी आप प्लांट लगा रहे हो उसकी हिल्ड कम हो जाती है, तो इसीलिए न्यूज़ में है। देखो क्या हुआ था कुछ टाइम पहले, जो नैनो यूरिया, देखो यूरिया के साइड इफेक्ट बहुत ज़्यादा होते हैं, इसलिए नैनो यूरिया पे रिसर्च किया गया भारत की एक ऑर्गेनाइजेशन है इंडिया की जो यूरिया से संबंधित काम करती है, जिसका नाम IFFCO, Indian farmer fertiliser corporation, ये इफ्को है। इसने रिसर्च करके कि यूरिया की वजह से साइड इफेक्ट बहुत ज़्यादा होते हैं, तो साइड इफेक्ट कम करने के लिए इन्होंने जो नाइट्रोजन बेस के आधार पर एक नैनो यूरिया बनाया। इसमें क्या होता है, पार्टिकल छोटे छोटे होते हैं, होता तो ये भी यूरिया है बट इसके पार्टिकल छोटे छोटे होते हैं, ये लिक्विड फॉर्म में होता है, तो नैनो यूरिया बनाया। अब इन्होंने दावा किया था इससे जो यूरिया है उसकी तुलना में बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होगा। यूरिया में कम बेनिफिट होता है बट इसमें यूरिया की तुलना में ज़्यादा बेनिफिट होता है। तो इन्होंने ज़्यादा रिसर्च विसर्च की थी, तो फिर उसके बाद में इसे गवर्नमेंट ने बढ़ावा दिया। बट क्या हुआ, पंजाब की यूनिवर्सिटी द्वारा रिसर्च की दो साल तक अलग अलग प्लांट पर इसको यूज़ किया गया। बाद में जो रिजल्ट आया वो शॉकिंग आया था, because कि इन्होंने बोला था कि इससे हील्ड बढ़ती है, बट जो रिजल्ट आया वो इसका उल्टा आया। हील्ड तो कम हुई हुई ट्वेंटी टू परसेंट, बाईस परसेंट हील्ड कम हुई, साथ ही साथ इसके कुछ और भी साइड इफेक्ट देखने को मिले। तो इसका मेन तो एम यही था कि हील्ड बढ़ाना था, साइड इफेक्ट कम करना था, बट इसके साइड इफेक्ट भी देखने को मिले और हील्ड भी कम हुई। तो इसीलिए ये जो प्रोजेक्ट था ना ये पूरा फेल हो गया, इससे संबंधित है। तो ये जो क्या होता है, यूरिया क्या होता है, यूरिया नाइट्रोजन बेस एक फर्टिलाइजर होता है। यूरिया क्या होता है, नाइट्रोजन बेस एक फर्टिलाइजर उर्वरक होता है, जिसका यूज है ना कि अपने कृषि में किया, एग्रीकल्चर में किया जाता है। और इसमें नाइट्रोजन का यूज होता है, यूरिया में ज़्यादातर नाइट्रोजन का यूज होता है। इसमें क्या होता है, अमोनिया, अमोनिया होता है, नाइट्रोजन अमोनिया तो होता है, उसका यूज किया जाता है सॉइल में, सॉइल में मिलाया जाता है और फिर सॉइल में ये प्लांट्स को फर्टिलाइजर के रूप में काम करता है और प्लांट्स की, प्लांट्स की ग्रोथ में ये हेल्प करता है। ठीक है, अब ये जो नैनो यूरिया है, नैनो यूरिया है ये लिक्विड फॉर्म में, ठीक है, ये है तो इसमें भी नाइट्रोजन का यूज हुआ है, बट ये है लिक्विड फॉर्म में और इसे प्लांट जब ग्रो कर जाता है, उसमें जब पत्तियाँ आ जाती हैं तो पत्तियाँ आने पर इसका यूज़ किया जाता है और इससे प्लांट और ग्रो करता है और इसकी हेल्प होती है। बट हकीकत में ऐसा कुछ हुआ नहीं है। तो इसी प्रोजेक्ट फैलता है, इसे किसे बनाया, किसने बनाया, तो इसे बनाया गया Indian farmer fertiliser corporation IFFCO द्वारा इसे बनाया गया था। 2021 में इसे बनाया गया था और बाद में इंप्लीमेंट करने की बात आई थी। और इसमें यह भी कहा गया था कि इसकी 500 मिलीग्राम की जो बोतल होती है ना वो 45 किलोग्राम यूरिया के बराबर काम करेगी। वादे तो बड़े बड़े किए गए थे लेकिन सारे वादे फेल हो गए। तो बोलते हैं ना, दिखावा तो कर दिया, सारे दिखावे की चीज़ ये थी, प्रैक्टिकल लाइफ में ये सब चीज़ें पॉसिबल ना हो पाई, ऐसा कुछ आप समझ लो, हमें उसमें नहीं जाएंगे। चलते हमारे नेक्स्ट आर्टिकल में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है वो बुक्सा टाइगर रिजर्व के बारे में। न्यूज़ में क्यों है, बुक्सा टाइगर रिजर्व के पास में अभी टाइगर को देखा गया है। देखो टाइगर बहुत कम देखने को मिलता है, इसलिए बोला सलमान भाई टाइगर, तो वो जहाँ देखने को मिला मतलब अभी ये बुक्सा टाइगर रिजर्व के पास में टाइगर को देखा, देखने को मिला है, इसीलिए ये न्यूज़ में, हम हंसी मजाक की बात है उसमें नहीं जाएंगे। तो बुक्सा टाइगर रिजर्व पहले तो लोकेशन इसकी देख लो, ये है कहाँ पर बुक्सा टाइगर रिजर्व। तो आपने पश्चिम बंगाल में जाना सबसे पहले, तो पश्चिम बंगाल में चले गए ना, यहाँ पे ये देखो पश्चिम बंगाल का मैप रहा, इसको ऊपर देखो नॉर्थ साइड में, ऊपर भूटान के आसपास का रीजन है ना, ऊपर भूटान आ गया, इधर पश्चिम बंगाल है, इधर बांग्लादेश है, यहाँ ऊपर का ये जो रीजन है ना, यहाँ पर है बुक्सा टाइगर रिजर्व। अब ये जो बुक्सा टाइगर रिजर्व है भूटान के साथ भी बाउंड्री शेयर करता है, पश्चिम बंगाल के साथ भी, थोड़ा असम से भी लगता है। तो यहाँ पर ये देखा गया है टाइगर। अब ये बात करें इसकी, तो इसे बनाया गया था 1983 में, इसे टाइगर रिजर्व बनाया गया था और ये पंद्रहवां टाइगर रिजर्व बना था। उससे पहले चौदह टाइगर रिजर्व थे, पंद्रहवां टाइगर रिजर्व बना वो बुक्सा बना था। ठीक है, बुक्सा टाइगर रिजर्व कब बना था? 1983 में, और इसे 1992 में नेशनल पार्क बना दिया। पहले टाइगर रिजर्व था, बाद में इसे राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क बना दिया। पहले तो इसका प्रमोशन हो गया, पहले टाइगर रिजर्व में थोड़ा कम चीजें आती है, नेशनल पार्क बना गया और भी ज्यादा इसमें कंजर्वेशन हो जाता है, कंजर्वेशन। ठीक है, तो इसका प्रमोशन हो गया। तो नाइनटीन नाइनटी टू, उन्नीस सौ बानवे में इसका नेशनल पार्क घोषित कर दिया। ये चीज आपको समझ में आ गया। अब देखो टाइगर रिजर्व, नेशनल पार्क वगैरह ये बात जब क्वेश्चन में आते हैं ना, तो कभी कभार इनमें कौन सी इंपॉर्टेंट रिवर फ्लो करती है ये भी क्वेश्चन पूछ, पूछ दिया जाता है। लोकेशन कहाँ पर है, इसके आसपास में और कौन सा टाइगर रिजर्व है, असेंडिंग डिसेंडिंग ओवर ऑर्डर में पूछ लेते हैं। तो इसमें रिवर की बात कर लेते हैं एक बार। तो यहाँ पे संकोश, आप याद रखना, आपने ब्रह्मपुत्र रिवर को पढ़ा होगा, ऊपर से आ रही है संकोश रिवर, तो संकोश है, रेदास है, जयंती है, चुरनिया है, तुरतुरी है, दिया है, नोनानी है, ये सारी इंपॉर्टेंट रिवर है वो यहाँ से फ्लो करती है। इसी रिवर, इस नेशनल पार्क से ये सारी रिवर फ्लो करती है। तो ये रिवर का नाम याद रखना, संकोश, रेदास, जयंती, चुरनी, चुरनिया, तुरतुरी, दिया, नोनानी, ये सारी इंपॉर्टेंट रिवर यहाँ से फ्लो करती है। अब यहाँ पे क्लाइमेट की भी बात कर लेते हैं, ये भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, इस प्रकार का क्लाइमेट पाया जाता है, ये रिवर फ्लो करती है, बताओ कौन सा नेशनल पार्क है, तो आप फंस जाओगे वहां पे। तो आपको बता दिया जाए कि एक नेशनल पार्क है जहाँ से रिवर फ्लो करती है, संकोश या रेदास या जयंती, और वहाँ का जो क्लाइमेट है वो क्लाइमेट है मोस्ट मॉइस्ट ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है। तो मॉइस्ट ट्रॉपिकल फॉरेस्ट तो बहुत सारे रीजन का हो सकता है, बट रिवर वहाँ पे रेदास संकोश फ्लो कर रही है। तो ये जो नेशनल पार्क हो गया ये बुक्सा नेशनल पार्क है, बुक्सा टाइगर रिजर्व हो गया। तो यहाँ का टेम्परेचर कैसा है, सॉरी यहाँ का क्लाइमेटिक रीजन कैसा है, मॉइस्ट ट्रॉपिकल फॉरेस्ट टाइप का क्लाइमेट है यहाँ का। मॉइस्ट मीन्स अदर ट्रॉपिकल उष्ण, उष्ण आर्द्र टाइप का क्लाइमेट है यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पे कुछ स्पीसीज भी पाई जाती है, जैसे इंडियन टाइगर पाया जाता है, लियोपर्ड है, जंगली केट है, इस प्रकार की यहाँ पर वो स्पीसीज भी पाई जाती है। तो ये भी चीज याद रखना। अब टाइगर की बात कर लेते हैं, हमारे टाइगर भाई की। तो टाइगर की बात करें ना, ये आईयूसीएन की कैटेगरी में आता है इंडेंजर। टाइगर मतलब डेंजर है, तो इंडेंजर कैटेगरी में आता है, ऑलरेडी डेंजर है ही तो। और अपनी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है, उसकी भी एक शेड्यूल हम बनाते हैं, तो उसके शेड्यूल वन में आता है और साइट्स के शेड्यूल वन में आता है, साइट्स के अपेंडिक्स वन में आता है। आप सबसे ज़्यादा इंडेंजर्ड कैटेगरी है जो आईयूसीएन की कैटेगरी, वो तो याद ही रखना, क्योंकि न्यूज़ में भी रहती है और upsc इस पर क्वेश्चन भी पूछता है। तो आईयूसीएन की कैटेगरी में इंडेंजर्ड आता है, wild life protection act schedule one में, साइट की अपेंडिक्स वन में आता है। चलते हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है पोलर बियर के बारे में। पोलर बियर ध्रुवों पे रहने वाला भालू, उसके बारे में न्यूज़ है। न्यूज़ में क्यों आया है? अभी क्या हुआ है, ध्रुवों पर मतलब जो पोलर रीजन है ना, वहां पर जो भी ये रह रहे हैं ना पोलर बियर, इनमें हो गया है एवियन इन्फ्लुएंजा, तो उसके कारण इनकी हो रही है मौत। तो अब इसीलिए न्यूज़ में आ गया है। तो आप इस चीज़ नोटिस करो, मतलब ध्रुवों पे कौन ये फैलाने चला गया है, ये एवियन इन्फ्लुएंजा हमारे यहाँ पर फैलता है, तो वहाँ पर भी फैल गया है, इसके कारण इनकी मौत हो रही है। मौत हुई तो न्यूज़ में आ गया, न्यूज़ में आ गया तो हम पढ़ लेंगे ताकि हमारे एग्जाम में काम आ जाए। तो देखो एवियन इन्फ्लुएंजा के कारण इनकी हो रही है मौत, इसलिए ये न्यूज़ में है। इनके साइंटिफिक नाम याद रहे तो रख लेना, फिर भी थोड़ा बहुत माइंड में रख लेना, upsc का भरोसा नहीं है। तो इनका साइंटिफिक नाम है यूरमस मोटरमियनस, ये तो प्रोनाउंसिएशन इतने टफ है, यूरमस मोटरमियस इसका साइंटिफिक नाम है। आईयूसीएन की कैटेगरी याद रखना, आईयूसीएन की कैटेगरी में वल्नरेबल है, संवेदनशील है, मतलब इंडेंजर्ड नहीं है, तो इसका थोड़ा बहुत ध्यान रखो, वल्नरेबल कैटेगरी में आता है पोलर बियर, ठीक है। इसकी हैबिटेट की बात कर लेते हैं, कहाँ पर पाया जाता है, तो ये आर्कटिक रीजन में पाया जाता है, ठीक है। आर्कटिक रीजन में, ओशियनियन ऑस्ट्रेलिया के साइड में ऊपर के वहाँ पाया जाता है। आइस वाला सी मतलब ऐसा समुद्र जहाँ पे बर्फ पाई जाती है वहाँ पर ये पाया जाता है, ठीक है। और कोस्टल रीजन बहुत ज़्यादा ठंडे कोस्टल रीजन वहाँ भी पाया जाता है, ठीक है। यहाँ पर ये इसका हैबिटेट है, मोस्ट ऑफ आर्कटिक में वहाँ उधर पाया जाता है, ठंड में, पोलर है तो ठंडा आप समझ जाना, जहाँ ठंडा रीजन है वैसा ऐसे करके एलिमिनेट कर लेना। तो अब ये जो है ना, ये जो फूड चेन होती है ना, वहाँ पर सबसे ऊपर बैठता है महाराजा बन के सबसे ऊपर। जैसे बात करें टाइगर, टाइगर ऊपर बैठ लिया, स्नो लियोपर्ड तो वो ऊपर बैठता है, तो वैसे पोलर बियर है फूड चेन में सबसे ऊपर बैठ गया। अब ऊपर बैठने वालों के क्या मजे हैं कि ये सब चीज़ों को इसके नीचे वाले हैं उनको खाएंगे, अब इसके नीचे वालों को तो खाएंगे तो इनका इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगा, राजा का इंपॉर्टेंस होगा ही क्योंकि ऊपर बैठा है, प्रजा को परेशान कर रहा है, परेशान नहीं कर रहा मतलब राजा नहीं है वहाँ पर। तो ये जो टॉप मोस्ट है ना, ये टॉप फूड चेन में टॉप पर बैठता है। अब टॉप पर बैठने वाला तो इंडिकेटर इंडिकेट करेगा, राजा है तो इंडिकेट करेगा कि वहाँ पे प्रशासन कैसा है, सब चीज़ों को इंडिकेट करेगा। तो ये जो टॉप पर बैठता है ये इंडिकेट करता है कि वहाँ का जो फूड चेन है वो सही से काम कर रहा है नहीं कर रहा है। ये जिंदा है मतलब इसके नीचे है, उनको खाता रहेगा तो सही से चलती रहेगी फूड चेन। राजा जिंदा है तो फूड चेन मतलब पूरा प्रशासन सही से चलता रहेगा ना। किसी राज्य में सीएम है, पीएम है किसी देश में, तो वो सही से चलता रहेगा, बिना सरकार के तो वो जंगल राज आ जाएगा। तो वैसे ही वैसे है कि टॉप पर बैठा है मतलब सही से चल रहा है। अगर ये ऊपर से खत्म हो गया तो सारा सिस्टम ही गड़बड़ा जाएगा, ठीक है, पूरी फूड चेन है वो खत्म हो जाएगी, आप समझ लो। तो ये टॉप का प्रीडेटर है, ज़्यादा फालतू बातों नहीं पड़ी, ये टॉप का प्रीडेटर है। अगर ये नहीं हुआ तो सारा ही पॉपुलेशन ही खत्म हो जाएगी, सारी जो फूड चेन चल रही है ना, फूड वेब है, फूड चेन है, वो सारी खत्म हो जाएगी, और जो इससे नीचे वाले उनकी पॉपुलेशन बढ़ जाएगी, तो ये गड़बड़ा जाएगा सिस्टम। चीज़ समझ में आ गई आपको? अब हम एवियन इन्फ्लुएंजा के बारे में बात कर लेते थोड़ा सा, ये भी न्यूज़ में था, इसी की वजह से तो मर रहा है बेचारा। तो एवियन इन्फ्लुएंजा की बात करें, ये H A H P A I, H P A I मतलब हाईली पैथोजेनिक एवियन इन्फ्लुएंजा है। हाईली पैथोजेनिक एवियन इन्फ्लुएंजा का मतलब क्या हुआ, ये बहुत ही ज़्यादा पैथोजन नुकसान करने वाला इन्फ्लुएंजा है।
एवियन इन्फ्लुएंजा, इसे बर्ड फ्लू भी कहा जाता है। एवियन मतलब उड़ने वाला, उड़ने वाला बर्ड है, तो इसे बर्ड फ्लू भी कहा जाता है। बर्ड पक्षियों में ज़्यादातर नुकसान करता है, ठीक है। तो हाईली पैथोजेनिक एवियन इन्फ्लुएंजा है। एवियन इन्फ्लुएंजा को बर्ड फ्लू भी कहा जाता है। चीज याद रखना, एवियन इन्फ्लुएंजा को बर्ड फ्लू भी कहा जाता है, ठीक है, ठीक है। और ये देखो प्राइमरीली मतलब मेजरली ज़्यादातर तो पक्षियों को नुकसान, बर्ड को ही इन्फेक्ट करता है, ठीक है। ज़्यादातर आप पूछोगे कि किसको नुकसान पहुंचाता है, तो ज़्यादातर ये पक्षियों को, बर्ड्स को ही इन्फेक्ट करता है। बट कभी कभार किस्मत खराब हो तो ये इंसानों को भी नुकसान कर देता है। ज़्यादातर इनका टारगेट तो पक्षी रहते हैं, प्राइमरीली पक्षी टारगेट रहता है, बट आपकी किस्मत खराब है तो आप भी चपेट में आ सकते हो। तो ये जूनोटिक डिसीज है। अब जूनोटिक का मतलब क्या हो गया, ये नया वर्ड आ गया, नया नहीं, हम पहले भी डिसीज कर, डिस्कस कर चुके हैं इसको। जूनोटिक मतलब ऐसा होता है कि टारगेट इनका ह्यूमन नहीं होते, मानव नहीं होते, कोई और होता है। बट इसमें अगर मानव भी चपेट में आ गई तो उसको मानव, मानव पे भी हो जाता है, मतलब इंसानों को भी हो सकता है, जानवरों को भी हो सकता है, वो जूनोटिक होता है। अगर जान इंसानों को कोई चपेट में ले लेता है तो उसे जूनोटिक कहते हैं। तो ये जूनोटिक डिसीज है, क्योंकि इंसानों भी होता है, बर्ड में भी होता है। प्राइमरीली किस में होता है, बर्ड में होता है। इंसान अगर चपेट में आ गई तो इंसानों को भी ये हो जाएगा, ठीक है जी। पता चल गया ये जूनोटिक है, एवियन इन्फ्लुएंजा जूनोटिक है, तो हम ध्यान रखेंगे भाई, हमें अपने आप को बचा के रखेंगे, ठीक है। अब इसके वेरिएंट की बात कर लेते हैं। वेरिएंट, इनके भी वेरिएंट होते हैं, जी हाँ, इनके भी वेरिएंट होते हैं। कोविड के वेरिएंट आ गए, इनके वेरिएंट आ गए, हमारे पास फ़ोन है उसके वेरिएंट आ नहीं रहे हैं। तो इनके वेरिएंट की तो एच फाइव आ गया, एच सिक्स आ गया, एच सेवन आ गया, एच नाइन आ गया, एच टेन आ गया। जितना तो आईफोन खुद को अपग्रेड नहीं करा, इसने इतना अपग्रेड कर लिया खुद को। पहले एच फाइव था, H six, H seven, H eight, eight नहीं है सॉरी, नाइन और टेन, एट को बीच में भूल गया। जैसे आईफोन ने टेन को बुलाया था तो ये आईफोन नाइन भूल गया था, ये सीधा ही एट को भूल गया, ठीक है जी। पहला इसका आउटब्रेक कहाँ हुआ था, सबसे पहले ये देखने को कहाँ मिला था, तो पहला जो इसका आउटब्रेक आया था वो 2021 में आया था, 2021 में इसका पहला आउटब्रेक आया था। और जब पहला इसका आउटब्रेक आया था वो आया था इसके वेरिएंट का एच फाइव एन वन नाम का इनका वेरिएंट था, एच फाइव एन वन, ठीक है जी, एच फाइव एन वन नाम का इनका ये वेरिएंट था, उनका सबसे पहले आउटब्रेक देखने को मिला था। ट्रांसमिट कैसे होता है भाई साहब, ये तो कहते हैं कि ठीक है फैलता इससे है, बट इनका ट्रांसमिशन कौन करता है, एक जगह से दूसरी जगह फैलाता कौन है, ये फैलाता है बर्ड्स होते हैं ना, माइग्रेटरी बर्ड्स, जो पक्षी होते हैं एक जगह से दूसरी जगह उड़ते रहते हैं, और इस पक्षी को हुआ यहाँ से लेते लेते चले जाएगा, वो ध्रुव पे चला गया, पोलर रीजन में चला गया, तो उन पर फैला दिया। तो ये माइग्रेटरी जो बर्ड्स होते हैं ना वो फैलाने का काम करते हैं। तो ये पूरा आर्टिकल देख लिया, बेचारे ये मर रहे थे पोलर बियर, इनसे संबंधित। चलते हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। हमारा जो अगला आर्टिकल है वो है बेनामी लॉ के बारे में। क्या है भाई, इसकी नई न्यू रूलिंग आई है, इससे संबंधित है। पहले तो देख लेते हैं न्यूज़ में क्यों आया ये।
न्यूज़ की बात करें तो अभी क्या हुआ है, बेनामी ट्रिब्यूनल्स होते हैं ये ना, उन्होंने निर्णय दिया है कि बेनामी लॉ होते हैं ना, वो पहले क्या हुआ था, एक नया कानून बनाया गया था 2016 में, 2016 में एक नया लॉ आया था, उसमें बोला गया था कि आप पर है ना बेनामी अगर कोई इलीगल प्रॉपर्टी का काम करते हो, आप बेनामी प्रॉपर्टी का काम करते हो तो आप पर एक एक्ट लगेगा, वो है बेनामी एक्ट। उसमें अगर आपने 2016 से भी पहले कोई क्राइम किया ना तो भी आप पर वो लागू हो जाएगा, यानी कि रेट्रोस्पेक्टिव आप पर ये लागू हो जाएगा। अगर 2016 से भी पहले आपने कोई क्राइम किया तो भी आप पर ये कानून लागू हो जाएगा। बट सुप्रीम कोर्ट ने बाद में बोला नहीं जी आप ये तो गलत कर रहे हो यार, कानून तो आपने 2016 में बनाया है और किसी ने गलती में भाई उसको पता नहीं था कि बाद में कानून बन जाएगा, कानून बन जाएगा, उस चक्कर में कोई गलती में काम कर दिया उसने, ठीक है, तो गलती में कर दिया उसको आप रेट्रोस्पेक्टिव मत लगाओ। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला जी आप रेट्रोस्पेक्टिव लगा रहे हो ये गलत है, 2016 के बाद में 2016 के बाद में अगर कोई क्राइम करता है तो उस पर यह कानून लगेगा, ऐसा प्रावधान कर दो। तो गवर्नमेंट ने भी बोल दिया ठीक है भाई हम मान लेते हैं 2016 के बाद में अगर कोई बेनामी प्रॉपर्टी खरीदेगा उस पर यह कानून लगेगा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा ठीक है। बट अब क्या हुआ है, ये एक बेनामी ट्रिब्यूनल है, वो इस एक्ट के थ्रू ही भी बेनामी ट्रिब्यूनल बनी थी, इसने बोला है कि ठीक है 2016 के बाद में तो आप पर रेट्रोस्पेक्टिव, मतलब 2016 से पहले आपने कोई क्राइम किया है तो आप पर ये नहीं लगेगा, अर्थात आप पर रेट्रोस्पेक्टिव कानून नहीं लगेगा। बट अगर आपने क्राइम किया है 2016 से पहले और आप उसको अभी भी लेके बैठे हो, आपने 2016 से पहले कोई प्रॉपर्टी खरीदी है जो कि बेनामी प्रॉपर्टी है, 2016 में हमने एक्ट बना लिया है, उसके बाद भी अभी क्या अभी भी आपके पास वो प्रॉपर्टी है तो आप पर हम ये कानून लगा लेंगे, तब ये रेट्रोस्पेक्टिव लगेगा। अब ये काम मामले तो सारे सुप्रीम कोर्ट में हाई कोर्ट में जाएंगे, बाद में देखो क्या डिसीजन आया फिर से देख लेंगे। तो अब इसके बारे में देख लेते हैं कि बेनामी सबसे पहले प्रॉपर्टी होती क्या है, बेनामी प्रॉपर्टी की डेफिनेशन क्या होती है। बेनामी देखो, बेनामी प्रॉपर्टी में क्या होता है, जैसे कि आपके पास पैसे बहुत है, ठीक है जी, अगर आप अपने नाम पर प्रॉपर्टी ले लोगे तो आपके घर पे इनकम टैक्स आ जाएगा, रेड पड़ जाएगी आपके घर पे, आप फंस जाओगे। तो लोग क्या करते हैं, यार मेरे पास तो पैसे बहुत है, मैं मेरे नाम पे प्रॉपर्टी लेता नहीं हूँ, मेरा जो ड्राइवर है ना वो है गरीब, मैं उसके नाम पर प्रॉपर्टी ले लेता हूँ ताकि किसी को शक भी नहीं होगा, मेरे घर पे रेड भी नहीं पड़ेगी, मेरे पास ब्लैक पैसे हैं, ब्लैक मनी वो छुप भी जाएगी और मैं अपना काम भी चला लूँगा। तो ब्लैक मनी को छुपाने के लिए अवैध रूप से, इलीगल रूप से अपनी प्रॉपर्टी को लेने के लिए इस प्रकार काम किया जाता है, उसे बेनामी कहा जाता है। किसी बिना नाम के, जो एक्चुअल में जिनके नाम पर होती है उनके पास में उसका कोई फायदा मिलता नहीं है, वो तो खाली मालिक बन के बैठे रहते हैं, पैसे उसके पास कुछ आते नहीं है। ये बात आपको समझ में आ गई। बेनामी आते कोई व्यक्ति की संपत्ति अपने नाम पर खरीद कर दूसरे किसी बात नाम पर खरीदता है, अपने खुद के नाम पर ना खरीद कर किसी दूसरे के नाम पर खरीदता है, इसे बेनामी संपत्ति कहा जाता है। इसमें जो इनकम का सोर्स होता है उसे छुपा दिया जाता है, ब्लैक मनी का यूज किया जाता है और इस प्रकार की प्रॉपर्टी से गवर्नमेंट को लॉस होता है, बिकॉज गवर्नमेंट को टैक्स नहीं मिलता, टैक्स हाइड करने के लिए ऐसा सब होता है, ठीक है। और इसके निपटने के लिए, इसको कम करने के लिए, इसको रोकने के लिए गवर्नमेंट लेके आई बेनामी ट्रांजैक्शन प्रोहिबिशन एक्ट 2026।
2016 में गवर्नमेंट एक्ट लेके आई थी और एक्ट में डेफिनेशन थी, एक्ट में क्या क्या प्रोविजन थी। तो सबसे पहले बेनामी प्रॉपर्टी इसकी डेफिनेशन को एक्सपेंड कर दिया, डेफिनेशन बहुत बड़ी कर दी, ठीक है, कि इसमें क्या क्या चीज़ें शामिल है उसको स्पष्ट कर दिया, ठीक है, ये चीज़ कर दी। फिर प्रॉपर्टी को हेल्ड कौन करे, किसके पास अभी संपत्ति है उसको भी लागू लाया। पहले तो ये नहीं था किसके पास है किसके पास नहीं, तो इसमें संपत्ति हेल्ड है उसके कॉन्सेप्ट को भी लाया गया था। पेनल्टी की थी उसे इंक्रीज कर दिया गया, पेनल्टी तीन से सात साल के बीच में कर दिया, आप तीन साल से सात साल तक की सजा हो सकती है। ट्वेंटी फाइव परसेंट आप पर फाइन भी लगाया जा सकता है, आपकी प्रॉपर्टी को सीज भी किया जा सकता है, बिना पेमेंट की प्रॉपर्टी को जब्त भी करे, किया जा सकता है। साथ ही साथ में अपीलेट ट्रिब्यूनल भी बढ़ाएगी जो इस प्रकार का मामला देखेगी। अब कुछ क्वेश्चन देखे दिए हुए हैं, इसको देख लो और कल इसका आंसर दे देना। तो आज की डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you very much for discussion.